हाई एवरिवान वेल्कम टू आर चैनल और आप सब कैसे हो चलिए मैं यहां से शुरू करती हूं यह सेकेंड क्या रही है इसमें क्या-क्या लगा हुआ है मैं बताती हूं आपको देखिए हर्शंगार प्लांट है इसमें डेली इतनी अच्छी फ्लावरिंग होती है इस पार गेहए कितनी हाइट पकड़ लिए इसने और चारतरब को नहीं प्रूणिंग है कर दूंगे इसकी फ्लावर बन दो закон में याई इसमें देगी सीट्स वन रहे हैं इसके कि लाके ईर्वर रात को खिलते हैं और सुभे गिर जाते हैं रहत सुख्या है बहुत अच्छी कि इसके बगल से लगाया है यह डवल चांद नहीं अभी छोटा यह भी लगाया है एक महीने पहली लगाया था इसको अभी इसमें फ्लॉवरिंग नहीं हुई है पर इसकी हाइट देखिस कितना हेल्दी हो गया है वी छोटा यह है और इसके बगल से लगाया है यह नाग चमपा यह वी काफी अच्छा है देखिए काफी अच्छी हाइट पकड़ लिए इसने इसको लगाया हुई बनियर हुआया भी और इसमें फ्लॉवर भी खिल रहे हैं देखिए कितने सुन्दर फ्लॉवर है और इसके बगल से लगाया है यह गुड़हल का प्लांट इस पर जाली लगा देखिए क्योंकि गिलेरी इसको काड रही थी तो इसकी सेप्टी के लिए जाली लगा देखिए यह यलू कलर का फ्लॉवर है गुड़हल का बहुत सुन्दर फ्लॉवर आता है बड़ा फ्लॉवर आता है और इसके बगल से लगाया है यह प्लांट इसमें रेड कलर की फ्लॉवर आते है बहुत सुन्दर आते है अच्छा लगता है यह और इसके बगल से लगाया है यह सो है और इसमें लगिया यह अलमंडा वाइन इस बहुत सुन्दर फ्लॉवर आते हैं जब से इसको बेल को लगाया है तब से इसमें इतनी फ्लॉवरिंग हो रही है बर साथ में तो काफी अच्छी फ्लॉवरिंग हुई थी धेर सारी फ्लॉवर अभी कम हो गया है थोड़ा और सुन्दर लगती है देखिए कितने सुन्दर फ्लॉवर है याँ मतों इस दिए कि लेरी यह यहां पर क्हेलती रहती है किसी-किसी पादे को काटती रहती है जैसे बैंगन के पादे गुडैल के पादे यह देखिए यह चांद नहीं का है वह इस पर भी मुझे जाली लगानी पड़िए क्योंकि इसको नीचे से कट कर रही थी कि इसमें भी बहुत संदर फ्लॉवर आता है चांद नहीं का वाइट कलर का फ्लॉवर आता है कि तो कुछ इस तरह से यह क्यारी आती है कि देखिए कुछ इस तरह से यह क्यारी आती है बहुत संदर फ्लॉवर खिलना है यह लो कि लरके कि अभी और भी क्यारी बनी हुई है इसमें बताओंगी तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में चलिए वीडियो का एंड करते हैं संदर संदर बगुंगलिया फ्लॉवर के साथ